ये जो लैंड पार्सल है ये साढ़े पाँच एकड़ का कॉन्शियंट का ये लैंड पार्सल आता है, जहाँ पे कॉन्शियंट अपना एक हाई राइज लग्जरी प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे शुरू कर रहा है। ये कॉन्शियंट ने HSIDC से ऑक्शन के अंदर खरीदा था। यहाँ से तकरीबन 100 मीटर के अंदर आपको नेशनल हाईवे एन एच का चलता हुआ रोड, साथ में आप जा सकते हैं पाँच से दस मिनट में dwarka expressway, clover leaf, C P R, S P R, हर वो एक्टिविटी बच्चों के लिए हो या एमिनिटीज़, एक लग्जरी लाइफस्टाइल के लिए जो हमें रिक्वायरमेंट हो पड़ती है वो सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। यहाँ अगर मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँ या एक आप की सेल्फ यूज या एंड यूजर है उसकी बात करूँ तो प्रॉपर 70-85% तक का बैंक लोन यहाँ पे हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज एक ऐसे डेवलपर के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिसका यहाँ पे ये प्रोजेक्ट है, जहाँ पे मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये गुड़गांव का बहुत अच्छा डेवलपर है। इन्होंने गुड़गांव के अंदर बहुत सारे प्रोजेक्ट यहाँ पे डेवलप किए हैं, चाहे वो dwarka expressway हो या गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड की बात करें। इन्वेस्टर को बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ से मिला है, एंड यूजर को परफेक्ट प्रॉपर्टी मिली है, टाइम पे पोजीशन प्रोवाइड होती है। तो इस प्रोजेक्ट की थोड़ी डिटेल और डेवलपर के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो मैं जिस लैंड पार्सल पे हूँ, ये जो लैंड पार्सल है ये साढ़े पाँच एकड़ का कॉन्शियंट का ये लैंड पार्सल आता है, जहाँ पे कॉन्शियंट अपना एक हाई राइज लग्जरी प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे शुरू कर रहा है। इसका रेरा रिसीव्ड हो चुका है, प्रोजेक्ट का लेआउट प्रॉपर आ चुके हैं और साथ में डेवलपर तो अच्छा है ही, साथ में अगर मैं इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करूं तो शापूरजी पालम जी इसको बना रहा है, जो कि एक बहुत अच्छा डेवलपर कंस्ट्रक्शन पार्टनर माना जाता है गुड़गांव के अंदर। कि लोग कहते हैं कि अगर शापूरजी जिस प्रॉपर्टी के अंदर है वो 100% टाइम पे डिलीवर्ड होती है, अच्छी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी के साथ प्रोडक्ट बनता है। ये प्रॉपर माइवन के साथ ये प्रोडक्ट बनाया जा रहा है। साढ़े पाँच एकड़ का जो ये लैंड पार्सल है ये कॉन्शियंट ने HSIDC से ऑक्शन के अंदर खरीदा था। जो sector 80 है ये HSIDC का लैंड पार्सल है sector 80 के अंदर, गुरुग्राम के अंदर, और यहाँ पे HSIDC की 200 एकड़ की लैंड पार्सल है, यानी sector 80 के अंदर तकरीबन 12 group housing society, club house, institutional belt और साथ में फायर स्टेशन और आपकी पुलिस स्टेशन की लैंड पार्सल sector 80 के अंदर आती है। sector 80 एक ऐसा सेक्टर है जो मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर, इन्वायरमेंट और ग्रीन पार्सल के साथ कनेक्टेड होता है। यानी मैं नेशनल हाईवे एन एच एट की बात करूं जो आज के टाइम रनिंग है, दिल्ली जयपुर हाईवे, इसके बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे है। दूसरी अगर मैं एनवायरनमेंट की बात करूं तो यहाँ पे दस हज़ार एकड़ के अंदर जंगली सफारी पार्क यानी फ्यूचर के अंदर गवर्नमेंट के द्वारा डेवलप किया जाना है। एनजीटी का लैंड पार्सल आता है जिसमें अरावली की मेजर शाखाएं यहाँ पे आती हैं। उसके बाद कर्मा का बहुत बड़ा Green Area 370 एकड़ का आता है। उसके बाद एनएसजी का यहाँ पे प्लांट आता है जो कि तकरीबन 1600-1700 एकड़ के अंदर है, जो कि एक नेशनल सिक्योरिटी का एरिया आ जाता है। तो यानी sector 80 जहाँ मैं खड़ा हूँ, ये गुड़गांव की लास्ट डेवलपमेंट यहाँ पे आ जाती है। यहाँ से तकरीबन 100 मीटर के अंदर आपको नेशनल हाईवे एन एच का चलता हुआ रोड, साथ में आप जा सकते हैं पाँच से दस मिनट में dwarka expressway, clover leaf, C P R, S P R, यानी इस लोकेशन में मेजर आप रूट को कनेक्ट कर सकते हैं। इसके आगे I am T Manesar है, जहां पे आर आर टी एस का मेट्रो स्टेशन है वो प्रपोज्ड है। यानी आप आर आर टी एस के बारे में जानते हैं, जो कि दिल्ली से शुरू होता है, बहरोड निमराना तक ये रूट जाएगा, जिसके अंदर 10 किलोमीटर पे एक स्टेशन बनना है, जिसका एक स्टेशन आपका I am T Manesar के अंदर है। यहाँ से तकरीबन 500 मीटर का डिस्टेंस यहाँ से पड़ता है। उसके बाद मैं प्रोजेक्ट का थोड़ा ब्रीफ कर देता हूँ। तो प्रोजेक्ट प्रॉपर तरीके से कंस्ट्रक्शन है वो शुरू हो गई है। पीछे जो रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं ये है गोदरेज का फ्रंटियर प्रोजेक्ट, जो कि आपका लिस्टी डेवलपर का है। और साथ में ये जो प्रोजेक्ट है ये फुल ऑक्यूपाइड है यहाँ पे, यानी काफ़ी अच्छा रेंटल इनकम यहाँ पे मिलती है। आसपास की कमर्शियल एक्टिविटीज़ आज के समय में एक्टिव है। यहाँ पे सामने जो देख रहे हैं ये ऐलान का प्रोजेक्ट है, इसके अंदर काफ़ी अच्छे ब्रांडेड जो शोरूम है वो खुले हुए हैं, ऑफिस स्पेस यहाँ पे है और भी बहुत सारी मेजर एक्टिविटी यहाँ पे है। तो इस एरिए का ये तकरीबन साढ़े पाँच एकड़ का लैंड पार्सल है। तो ये जो साढ़े पाँच एकड़ का जो लैंड पार्सल है, इसके बगल में रोड निकलना है। उसके बाद यहाँ पे थ्री बी एच के के और फोर बी एच के के लग्जरी अपार्टमेंट आपको देखने के मिलेंगे। फोर बी एच के का जो टावर है उसकी जो डिपिंग है वो शुरू हो गई है। वो फोर बी एच के का टावर का जो मिट्टी वगैरह का बेसमेंट का काम है वो शुरू कर दिया है, जिसका व्यू कर्मा लेक का और कुछ यूनिट का जो यहाँ पे ये डेवलप किया जाना है। यहाँ पे दो एकड़ का Green Area जहाँ पे ये काम चल रहा है, अभी यहाँ पे क्लब हाउस आना है और क्लब हाउस यहाँ पे तकरीबन सत्तर से अस्सी हज़ार स्क्वायर फीट का क्लब हाउस इस एरिया के अंदर डेवलप किया जाना है। और यहाँ पे जो आपके जैसे साइकिलिंग ट्रैक के लिए एलिवेटेड ट्रैक यहाँ पे क्रिएट है वो किया जाएगा। यानी शापूर जी अच्छा कंस्ट्रक्शन वाला आपको चीज़ें मिलती है, माईवन की मिलती है। दूसरा, हर वो एक्टिविटी बच्चों के लिए हो या एमिनिटीज़, एक लग्जरी लाइफस्टाइल के लिए जो हमें रिक्वायरमेंट हो पड़ती है वो सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। चार सौ अड़तालीस यूनिट हैं, तकरीबन 300 प्लस यूनिट यहाँ पे सोल्ड हो चुकी हैं। आप इसके अंदर थ्री बी एच के में जाते हैं तो तकरीबन पाँच से छः लेआउट आपको देखने को मिलते हैं। तो इसके अंदर तीन करोड़ से प्राइस है वो शुरू हो जाता है। अभी डेवलपर रेट रिवाइज करने का प्लान कर रहा है क्योंकि यूनिट बड़ी लिमिटेड बच गई है। उसके बाद इनका फेज़ टू प्लान करेंगे अदर लैंड पार्सल के अंदर। तो यहाँ पे जितना भी लैंड पार्सल आगे देखेंगे ये सारा HSIDC के अंदर आता है। तो ये जो प्रीमियम एरिया है ये काफ़ी अच्छा एरिया है। यानी माई वन कंस्ट्रक्शन, एक होम बायर को माई वन कंस्ट्रक्शन क्वालिटी अच्छी चाहिए, उसके बाद बनाने वाला अच्छा चाहिए और डिलीवर करने वाला अच्छा चाहिए, तो सारी चीज़ें यहाँ पे प्रॉपर सूट होती है। और ये पहला प्रोजेक्ट है sector 80 के अंदर, क्योंकि इसके बाद बारह तेरह ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो रेजिडेंशियल में आएंगे, ऑक्शन के अंदर लैंड पार्सल आना है तो उसके अंदर रेट रिवाइज आपको नज़र होता जा दिखाई देगा। आपको मेजर कनेक्टिविटी थोड़ी मैं और दिखा देता हूं कि इस प्रोजेक्ट की जो कनेक्टिविटी है वो किस तरीके की है। कनेक्टिविटी की बात करता हूं दोस्तों, ये सामने जो आप रोड देख रहे हैं जिसके ऊपर अभी व्हीकल है वो जा रहे हैं, ये 60 मीटर रोड डेवलप होना है, यानी इसकी जो मेजर जो एंट्री है वो 60 मीटर रोड से बननी है। इसके अपोजिट साइड सेक्टर की बात करूँ तो sector 78 आता है जिसके अंदर मेजर डेवलपमेंट आनी है, क्योंकि यहीं पे पिरामिड के दीनदयाल के प्लॉट भी हैं, यानी हाई राइज कोई इसके आसपास है वो प्लान नहीं है। तो प्रॉपर सन का, इन्वायरमेंट का, ग्रीन का आपको दूर दूर तक का व्यू देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो मेजर कनेक्टिविटी अच्छी होगी, प्रोडक्ट अच्छा है, आप वॉकिंग डिस्टेंस है नेशनल हाईवे एन एच एट से। इसके नेशनल हाईवे एन एच एट के दूसरी साइड की बात करूँ, sector 81, 82, 83 ये यहाँ पे वाटिका की 400 एकड़ की डेवलपमेंट है। ऑलरेडी डीएलएफ के प्रोजेक्ट यहाँ पे रेडी टू मूव प्रोडक्ट हैं। जैसे अल्टीमा की बात करूँ मैं, आपका प्राइमर्स की बात करूँ तो उस एरिए को डीएलएफ ने डेवलप किया है। तो इस एरिए की अगर बात करूँ तो ये जो डेवलपमेंट है ये HSIDC की डेवलपमेंट है। यहाँ पे 60 मीटर के रोड और इंटरनल 30 मीटर के रोड देखने को आपको मिलेंगे। पेमेंट प्लान बहुत खूबसूरत है यहाँ। अगर मैं इन्वेस्टमेंट की बात करूँ या एक आप की सेल्फ यूज या एंड यूजर है उसकी बात करूँ तो प्रॉपर 70-85% तक का बैंक लोन यहाँ पे हो जाता है। पेमेंट प्लान की अगर डिस्कस करें तो यहाँ पे 30, 35, 35 का पेमेंट प्लान आता है, जिसमें से अगर आप 10% देखें 20% का बैंक लोन ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो डिमांड आएगी वो सुपर स्ट्रक्चर के ऊपर आएगी, यानी 30% भी आपको जो स्टार्टिंग का है वो धीरे धीरे देना है, यानी 10% शुरू में, फिर 60 डेज में 10% और 120 डेज में 10%। तो धीरे धीरे यानी चार महीने में आपने 30% का जो पेमेंट है वो कंप्लीट करना है। उसके बाद सुपर स्ट्रक्चर आने में तीन साढ़े तीन साल लगेंगे, तो तीन साढ़े तीन साल में तो यहाँ पे रेट भी आपको अलग दिखेगा और तब तक आपको किसी भी प्रकार की कोई पेमेंट नहीं करनी है। 35% जो सुपर स्ट्रक्चर है वो भी आप बाई लोन दे सकते हैं और अदर रेस्ट जो पेमेंट है वो आप ऑफर ऑन पोजीशन के ऊपर है वो पे कर सकते हैं। तो यानी पेमेंट प्लान बहुत अट्रैक्टिव है दोस्तों, साइज बहुत अच्छा है। यहाँ पे एल शेप की बैल्कनी आपको रनिंग बैल्कनी यहाँ देखने को मिलेगी और वी आर वी एसिस कंसेप्ट यहाँ आपको देखने को मिलेगा। क्लब हाउस में फैसिलिटी प्रॉपर आपको देखने को मिलेंगी, ट्रिपल हाइट लॉबी आपको देखने को मिलेगी। इसके रिगार्डिंग और जानकारी, मॉडल को समझना है, बहुत सारी चीज़ें समझनी है तो उसके लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आसपास का infrastructure new brown field development के हिसाब से नहीं होना दोस्तों, यहाँ पे सारी की सारी जो डेवलपमेंट है वो ग्रीन फील्ड डेवलपमेंट है। तो यानी यहाँ पे मेजर प्लान HSIDC के द्वारा है वो प्लान किया जाना है। कर्मा का मेजर व्यू गोल्फ एरिया आपको यहाँ पे एज ए अपार्टमेंट फेसिंग आपको देख, देखने को मिलता है। लाइन में यहाँ पे आपके apartments हैं, स्क्रीन के ऊपर भी आप बहुत सारी चीज़ें हैं वो देख पा रहे हैं। और इसके हिसाब से अगर लेआउट की बात करें तो लेआउट भी बहुत अच्छा यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। तो दोस्तों बातों बातों से बात नहीं बनेगी, अगर आप इन चीज़ों के अंदर और आप वीडियो देख के ही अगर दोस्तों, वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा, एक्शन लेने से काम चलेगा, क्योंकि रेट बढ़ने वाला है, रेट के जो डिस्काउंट है वो ख़त्म होने वाला है। तुरंत एक्शन आप ले सकते हैं और एक अच्छा खासा इन्वायरमेंट के अंदर अपनी प्रॉपर्टी जोड़ सकते हैं, अच्छा व्यू ले सकते हैं। अगर आप बुढ़ापे तक की एक अच्छी प्रॉपर्टी जहां पे लाइफस्टाइल बार बार मकान चेंज करने की नौबत ना आए, तो ये प्रोजेक्ट आपके लिए बहुत खूबसूरत है। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन देने का काम मेरा है, एक्शन लेने का काम आपका है। स्क्रीन के ऊपर नंबर दिया है, तुरंत कांटेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, साइट विजिट प्लान कर सकते हैं और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो दे बैठ के हम डिस्कस कर सकते हैं, प्रोजेक्ट की डिज़ाइन, लेआउट। तो तुरंत कॉल कीजिए, आइए और मिलते हैं इसी साइट के ऊपर, बैठ के पूरे लोकेशन को समझते हैं और सारी चीज़ें मॉडल को समझते हैं। तो दोस्तों देर ना कीजिए, तुरंत एक कॉल कीजिए दिए गए नंबर के ऊपर। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना, आप ऐसे ही मत चले जाना दोस्तों। Thank you very much.